जग्दर्बुर्प्रदेश कॉंग्रेस द्वारा सत्ता प्राप्ती हे तू जनता से किये गए वादे को नकार दिया है। वुपेश सरकार द्वारा किये गए सभी वादे निराधार सावित होए हैं। भोली भाली जनता को परिशान करने का काम वुपेश सरकार ने किया है। आज भाजपा के समस्त कारे करताओ द्वारा कुरोना के इस वैश्विक महमारी के चलते लोकडाउन पर अपने अपने घरों के सामने 36 प्रदेश सरकार के वादा खिलाफी को लेकर धर्ना प्रदर्शन किया गया। करने के बजाए वुपेश सरकार ने कॉंग्रेसी नेतागड पैसो की लालश में विशंपर स्थीतियों में सभी नियम काईदों को धत्ता बता आमजन के जीवन को ही खत्रे में डालते हुए। 3 बजे से 5 बजे तक अपने अपने घर के द्वार पर प्रदेश सरकार के खिलाफ धर्ना दी गई। जिसमें सोसल डिस्टेंसिंग एवं 144 धारा का भी पालन किया गया। प्रदेश भारती जनता पार्टी के निर्देश पर आज पूरे प्रदेश पर भारती जनता पार्टी के कारिकरताओं के द्वारा इन बज़े से पाच बज़े तक अपने घर के सामने एक दिवसी धरना देने का कारिकरम रठा गया है। इस कारिक्रम का अभियान जो है वो मुख्यरूत से प्रदेश में जो सराब बंदी का कारिक्रम जो इन्होंने गोशना पत्र में माननी कांग्रेस की सरकार ने किया था उस सराब बंदी को इन्होंने घर घर तक ऑनलाइन के माध्यम से मैखाने बनाने का कायम किया है इस दिश्टी से साथ में धान की जो करीदी है वो नई पूरी हो पाई लोगों को टोकन दिया उसका भी धान नहीं करीदा पचीस्तु रुपिय की जो राशी बोले थे उसमें जो 685 रुपिय की राशी जो बेलेंस बची है उसको भी अभी तक नहीं देने का काम किया है कांग्रेस की सरकार ने ये वादा किया था कि हम आने जब सरकार में आएंगे तो हम 36 गड़ में पूर्णता सराब बंदी लागू करेंगे इन्होंने गंगा जल लेकर ये वादा किया था तो हमारी ये मुख्य मांगे हैं ये सब मांगे पूरी करें कांग्रेश की सरकार अपना वादा निबाए